दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेके आया हूँ top two dark mode special MIUI themes. यहाँ पे आपको प्रीमियम कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट वाली थीम आपको एनिमी सेटअप के ऊपर देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे आपको प्रीमियम कंट्रोल्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर ऐसी और प्रीमियम वीडियोस आप इन फ्यूचर में देखना चाहते हो तो। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आज मैंने एक वीडियो अपलोड करी है, उसमें आपको बताया था कि आप कैसे अपनी कंट्रोल सेंटर की साइज को छोटा कर सकते हो। तो वीडियो का लिंक आपको आई बटन में एंड एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे बात करते हैं फर्स्ट नंबर की थीम के बारे में। तो आप देख सकते हो आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा, बट यहाँ पे मैंने एक वॉलपेपर ऐड कर रखा है। इस वॉलपेपर को आप ओनली टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक प्रीमियम क्लॉक विजिट मिलती है, साथ ही यहाँ पे आपको जो आइकन्स देखने को मिलते हैं वो भी आपके सामने कंप्लीट चेंज हो जाएंगे। एंड ये थीम आपको डार्क मोड में यूज करनी है। साथ ही कंट्रोल सेंटर की बात करें तो आपको कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। यहाँ पे आपको न्यू टॉगल्स देखने को मिलता है, साथ ही यहाँ पे आपको जो वॉलपेपर देखने को मिलता है वो भी चेंज हो जाएगा। नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें तो आपको कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। टॉप में आपको जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी कंप्लीट चेंज हो जाता है एंड यहाँ पे आपको न्यू कलर ऐड करके दिया जाता है। साथ ही बात करें यहाँ पे सेटिंग के बारे में तो आप कोई भी सिस्टम का एप्लीकेशन यूज करोगे उसमें आपको प्रीमियम वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्लीट बैकग्राउंड आपके सामने चेंज हो जाता है, साथ ही फॉन्ट भी आपके सामने चेंज हो जाती है एंड यहाँ पे आपको कुछ टेक्स्ट ऐड करके दिया जाता है। साथ ही बात करें अबाउट फोन के बारे में तो उसमें आपको कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। साथ ही वॉल्यूम बार की बात करें तो ये भी आपके सामने कंप्लीट चेंज हो जाएगा। साथ ही वॉल्यूम बार से प्रीमियम फीचर आपको यहाँ पे फोन डायलर का देखने को मिल जाएगा। जैसे आप फोन कीपैड को ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। टॉप में आपको वॉल टॉप में आपको जो वॉलपेपर मिलता है वो भी चेंज हो जाएगा, लेआउट भी आपके सामने चेंज हो जाएगी, साथ ही कीपैड में भी आपको जो वॉलपेपर देखने को मिलता है वो भी कंप्लीट चेंज हो जाता है। बट आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer होना चाहिए, गूगल डायलर को सपोर्ट नहीं करेगा। बात करते हैं लास्ट फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में। तो आप ऑन करोगे आपके सामने यहाँ पे एक नॉर्मल सा वॉलपेपर शो होगा, साथ ही क्लॉक विजिट आपके सामने चेंज हो जाएगी। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगी यहाँ पे ये विजिट। अगर आपको इस सेटअप के ऊपर फुल वीडियो चाहिए तो आप कॉमेंट कर सकते हो, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो बात करें इस थीम को आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो आपको क्या करना है, सिंपल थीम स्टोर पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये नेम सर्च करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो M B L V four के नाम से देखने को मिल जाता है एंड ये नेम आप सर्च करोगे आपके सामने थीम ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो, साथ ही सेवनटीन एम बी की आपको ये वाली थीम मिल जाती है। तो थीम को डाउनलोड करके सबसे पहले आपको डार्क मोड इनेबल करना है, उसके बाद ही आपको ये वाली थीम अप्लाई करनी है, जब जाके आपके सामने यहाँ पे जो कंट्रोल देखने को मिलता है वो चेंज हो। साथ ही बात करते हैं हमारी सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो इसमें आपको जो वॉलपेपर देखने को मिलता है उसमें आपको कुछ खास चेंज देखने को नहीं मिलता, ना ही आपको यहाँ पे क्लॉक विजिट में ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है। बट यहाँ पे आपको जो आइकन्स देखने को मिलता है वो कंप्लीट चेंज हो जाता है एंड न्यू आपको यहाँ पे आइकन पैक देखने को मिलता है, सर्च बार भी आपके सामने चेंज हो जाएगा।
बट उससे भी प्रीमियम फीचर आपको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर का देखने को मिलेगा। टॉप में आपको एक गर्ल वाला वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा, साथ ही टोगल्स आपके सामने देखने को मिलता है वो भी कंप्लीट चेंज हो जाएंगे। साथ ही न्यू आपको यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलता है, साथ ही कंप्लीट आपके सामने कलर भी चेंज हो जाएगा। नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें तो आपको कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। टॉप में आपको जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी आपके सामने चेंज हो जाएगा। साथ ही बात करें यहाँ पे सेटिंग वाई के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू मिलेगा। कंप्लीट यहाँ पे भी आपके सामने वॉलपेपर चेंज हो जाएगा एंड यहाँ पे आपके सामने जो फॉन्ट देखने को मिलती है उसमें कुछ खास आपको चेंज नहीं मिलेगा, बट यहाँ पे आपको जो टॉगल्स देखने को मिलते हैं वो चेंज हो जाएंगे। साथ ही अगर आप कोई भी सिस्टम का एप्लीकेशन ओपन करोगे आपको उसमें प्रीमियम वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे एंड डायलर कीपैड भी आपके सामने चेंज हो जाएगा। तो बात करें इस थीम को आपको डाउनलोड कैसे करना है तो सिंपल आपको थीम स्टोर पे ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ये नेम सर्च करना पड़ेगा। पहले वाली थीम में मैंने आपको यहाँ पे बताया था M B L V four and यहाँ पे आपको पॉइंट लगा के जीरो लगाना है। उसके बाद आपके सामने ये वाली थीम ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पे आप नेम देख सकते हो, जैसे आप सर्च करोगे आपके सामने थीम ओपन हो जाएगी। साथ ही यहाँ पे जो भी मैंने आपको थीम्स बताई है सेम क्रिएटर की है एंड दोनों थीम्स को आपको डार्क मोड में यूज करना है, तभी आपके सामने यहाँ पे जो कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं वो ओपन होंगे। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो, अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड कंट्रोल सेंटर की साइज को अगर आप छोटा करना चाहते हो तो एंड स्क्रीन में आपको वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर सकते हो।